नमस्कार, आप देख रहे हैं TNP NEWS. मैं हूं आपके साथ निम्मी सिन्हा और स्वागत है आपका अपना bihar में। नजर डालेंगे bihar की खबरों पर। bihar के मुख्यमंत्री nitish kumar ने बीजेपी से गठबंधन तोड़ आरजेडी के साथ मिलकर एक बार फिर सरकार बना ली है, लेकिन इस बार उनका लक्ष्य पहले से बड़ा है। वह दो हज़ार चौबीस के चुनावों के लिए जहां विपक्ष को एकजुट करने में लगे हैं, वहीं उनकी पार्टी लगातार उन्हें पीएम पद का दावेदार बता रही है। इस बीच bihar की सत्ता में उनकी सहयोगी आरजेडी के नेता शिवानंद तिवारी के एक बयान पर बड़ी चर्चा हो रही है। आरजेडी के प्रमुख नेता शिवानंद तिवारी ने पार्टी की राज्य परिषद की बैठक के दौरान कहा कि nitish kumar आश्रम खोलकर राजनीतिक कार्यकर्ताओं को प्रशिक्षण दें। साथ ही कहा है कि दो हज़ार पच्चीस में आश्रम खोलिए और तेजस्वी यादव को मुख्यमंत्री बनवाइए। इसके बाद वह भी उनके साथ आश्रम चले जाएंगे और राजनीतिक कार्यकर्ताओं को प्रशिक्षण देंगे। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के दो दिवसीय bihar दौरे को लेकर सियासत गर्मा गई है। बीजेपी नेता रविशंकर प्रसाद ने इस दौरे को लेकर सत्तारूढ़ आरजेडी और जेडीयू नेताओं के परेशान होने का जिक्र करते हुए सवाल उठाए हैं। रविशंकर प्रसाद ने सवाल किया है कि क्या गृह मंत्री को bihar दौरे के लिए लालू जी और नीतीश जी से वीजा लेना पड़ेगा क्या? बता दें कि गृह मंत्री अमित शाह कल से bihar के सीमांचल इलाके के दौरे पर रहेंगे। साथ ही पूर्णिया के रंगभूमि मैदान में जनसभा को संबोधित करेंगे और फिर किशनगंज में रुकेंगे और उसके बाद बीजेपी नेताओं के साथ बैठक करेंगे। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के कार्यक्रम से एक दिन पूर्व bihar के पूर्णिया में पीएफआई यानी पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया के क्षेत्रीय कार्यालय पर एनआईए ने छापेमारी की। छापेमारी को लेकर सुरक्षा की पुख्ता व्यवस्था की गई है, जहां सभी केंद्रीय बलों को लगाया गया है। बता दें कि एनआईए के एसपी खुद छापेमारी कर रहे हैं। हालांकि अभी तक इस छापेमारी में क्या कुछ हुआ है, इस बात की जानकारी सामने नहीं आ पाई है। दरअसल पीएफआई के टेरर फंडिंग मामले और ट्रेनिंग कैंप पर शिकंजा कसने के लिए एनआईए ने कई राज्यों में एक साथ छापेमारी की है। इसी कड़ी में bihar में भी ये कार्रवाई जारी है। बीजेपी सांसद और पूर्व उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी आज छपरा पहुंचे, जहां प्रेस कॉन्फ्रेंस में सुशील मोदी ने सीएम nitish kumar पर जमकर निशाना साधा। सुशील मोदी ने कहा कि nitish kumar के लिए बीजेपी के दरवाजे बंद हो गए हैं। उन्होंने कहा कि जेडीयू का कोई वजूद नहीं है, क्षेत्रीय दलों पर लोगों को भरोसा नहीं है, इसलिए देश की जनता प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर ही विश्वास जता रही है।
चालीस ही क्यों कहते पैंतालीस सीट जीतेंगे। अरे लंबा लंबा बोलने में तो कुछ जाता नहीं है। यूपी से चुनाव लड़ेंगे, क्यों डर गए यूपी में? अभी तो तीन दिन पहले ललन सिंह कह रहे थे कि फुलपुर से चुनाव लड़ेंगे, प्रधानमंत्री बनेंगे। अब करें कि ज्यादा से ज्यादा लोगों को जोड़ने का काम करें। देखिए, कोई किसी क्षेत्रीय नेता को प्रधानमंत्री स्वीकार करने के लिए तैयार नहीं है। nitish kumar से ज्यादा ताकतवर तो ममता बनर्जी है, जो अपने बलबूते सरकार चला रही है। आप तो तैंतालीस एम एल ए के मालिक हैं और राजद के भरोसे या बी जे पी के भरोसे थे।
bihar के छपरा में होतीलाल रामनाथ कॉलेज के भवन जीर्णोद्धार और रंग रोगन का कार्य पूरा हो गया है, जिसका उद्घाटन करने के लिए जयप्रकाश विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर डॉक्टर फारूक अली को बुलाया गया। कॉलेज की छात्राओं ने अतिथियों का स्वागत और अभिनंदन किया। कुलपति प्रोफेसर डॉक्टर फारूक अली ने कहा कि शिक्षा देना दान है। उन्होंने कहा कि कॉलेज में हर विषय के लिए शिक्षक हैं, लेकिन बच्चों की उपस्थिति कम है।
देखिए, परिवेश का प्रभाव व्यक्ति पर पड़ता है। परिवेश सुरम्य हो, परिवेश आनंददायी हो, परिवेश मोहक हो तो बरबस लोग खींचे चले आएंगे, घर छोड़ करके महाविद्यालय की ओर आएंगे। बाउंड्री टूटा हुआ था, मैं एक दिन आया था तो फिर मैंने ताकीद किया कि आप इसको जितना जल्द हो इसको बनाएं, और हमारे मौजूदा प्राचार्य ने इस पर संज्ञान लिया और स्रोत से मोबिलाइज करके उन्होंने बनाया। मैं उसको धन्यवाद देता हूँ।
फिलहाल के लिए bihar बुलेटिन में बस इतना ही। फिर होगी मुलाकात। नमस्कार।